अब्दुल बारी सिद्दीकी का बयान निंदनीय है और निश्चित तौर पर यह आरजेडी की विचारधारा को परिलक्षित करता है। यह दिखाता है कि आरजेडी किस तरीके की राजनीति करना चाहती है। देश में धार्मिक तुष्टिकरण की नीति, मुस्लिम परस्ती की राजनीति, यह आरजेडी की राजनीति है। और अब्दुल बारी सिद्दीकी खुद को लिबरल और खुद को सेकुलर पॉलिटिक्स के प्रोडक्ट कहते हैं, लेकिन उनका बयान निश्चित तौर पर राष्ट्र विरोधी है, इस देश की भावना के खिलाफ है और कहीं ना कहीं वो हिंदू विरोधी बयान भी दे रहे हैं। जिस तरीके का वो बयान दे रहे हैं उसके लिए देश की जनता से माफी मांगनी चाहिए। और अब्दुल बारी सिद्दीकी को इस देश में अगर इतनी ही तकलीफ, इतना ही अनकंफर्टेबल लग रहा है, तो जो सुविधाएं उन, उनको मिल रही है देश के नागरिक के तौर पर, जो प्रिविलेज एंजॉय किया है नेता के तौर पर, उसको छोड़ दें और सब परिवार पाकिस्तान चले जाएं, उनको कोई रोकेगा नहीं।
एक नेता का बयान, उन्होंने अब्दुल बारी सिद्दीकी को सलाह दिया है कि ऐसा है तो पाकिस्तान चले जाएं। अब देश में जो शासन चलाने वाली पार्टी है वो इस बात पर चिंतन नहीं कर रही है कि अब्दुल बारी सिद्दीकी जैसा आदमी जो है इस तरह की बात कैसे कह रहा है। याद होगा आमिर खान ने भी एक बार इस तरह की बात की थी और उसको भी यही जवाब मिला था कि पाकिस्तान चले जाएं। तो देश का माहौल ऐसा है कि एक बड़ी अल्पसंख्यक आबादी जो है उसके मन में ऐसा भाव आ रहा है कि इस देश में हम सुरक्षित नहीं हैं और बेहतर होगा कि देश से हम बाहर चले जाएं। उसके बारे में आपको कोई चिंता नहीं है। आपका राजधर्म क्या कहता है कि आपके देश का जो नागरिक है वो नागरिक अपने आप को सुरक्षित महसूस करे, इस बात का माने इंतजाम करना और ऐसा माहौल बनाना वो आपकी जवाबदेही है, सरकार की जवाबदेही है, न नैतिक जवाबदेही बल्कि प्रशासनिक जवाबदेही, राजनीतिक जवाबदेही सब है। और आप बेशर्म की तरह कह रहे हैं कि पाकिस्तान चले जाइए, ये इसी के लिए आपको जनता ने दिल्ली के गद्दी पर बैठाया है या बिहार के गद्दी पर आप कब्जा करना चाहते हैं।